लध्या घाटी में कई महीनों से शांति बनी हुई थी। जब सितंबर के महीने में नैनीताल में यह खबर पहुंची कि कोट किंद्री गांव में एक 12 साल की लड़की को बाघ ने मार डाला है। यह खबर मुझे वन विभाग के डोनाल्ड स्टुअर्ट के माध्यम से मिली, लेकिन इसमें अधिक जानकारी नहीं थी। कुछ हफ्ते बाद जब मैं गांव पहुंचा तब मुझे इस घटना के बारे में विस्तृत जानकारी मिल सकी। बताया गया कि एक दोपहर को यह लड़की गांव के पास आम के पेड़ के नीचे गिरे हुए आम बीन रही थी, उठा रही थी उन्हें। तभी अचानक एक बाघ वहां आ धमका। गांव के पास ही काम कर रहे लोग उसकी सहायता करने का प्रयास कर पाते उससे पहले ही बाघ उसे उठा के ले गया। बाघ का पीछा करने का कोई प्रयास नहीं किया गया और जब तक मैं वहां पहुंचा तब तक खून और घसीटने के निशान पूरी तरह मिट चुके थे। इसलिए मैं उस स्थान का पता नहीं लगा सका जहां बाघ लड़की के शरीर को लेकर गया। कोट किंद्री चूका से लगभग चार मील दक्षिण पश्चिम और ठाक से तीन मील पश्चिम में स्थित है। इसी घाटी में कोट किंद्री और ठाक के बीच पिछले अप्रैल में चूका आदमखोर बाघ को मारा गया था। 1938 यानी 1938 की गर्मियों में वन विभाग ने इस क्षेत्र के सभी पेड़ों को काटने के लिए चिन्हित किया था, मार्किंग कर दी गई थी और यह आशंका थी कि यदि आदमखोर बाघ को नवंबर से पहले खत्म नहीं किया गया, जब जंगल की कटाई शुरू होने वाली थी, तो ठेकेदारों को मजदूर नहीं मिलेंगे और वे अपने अनुबंधों को रद्द कर सकते हैं। इसी संबंध में लड़की की मृत्यु के बाद डोनाल्ड स्टुअर्ट ने मुझे पत्र लिखा और जब मैंने उसके अनुरोध पर कोट किंद्री जाने का वादा किया तो यह मुख्यतः स्थानीय निवासियों के हित में था, ना कि ठेकेदारों के हित में। कोट किंद्री मेरे लिए सबसे सीधा रास्ता था टनकपुर तक रेल से जाना और वहां से कालडूंगा और चूका के रास्ते पैदल चलना। हालांकि इस रास्ते से मुझे सौ मील का पैदल सफर बच सकता था, लेकिन मुझे उत्तर भारत के सबसे घातक मलेरिया क्षेत्र से गुजरना पड़ता। इससे बचने के लिए मैंने पहाड़ों के जरिए मोरनोला तक जाने और वहां से शेयरिंग Road के एबेंडन्ड हिस्से से होकर कोट किंद्री की रिज तक पहुंचने का फैसला किया। इस लंबे सफर की तैयारियां अभी चल ही रही थी कि नैनीताल में एक दूसरी घटना की खबर पहुंची। इस बार सेम नामक छोटे से गांव में एक और मौत की खबर आई।
जो लध्या के बाएं किनारे पर चूका से लगभग आधा मील की दूरी पर स्थित था। इस बार पीड़ित एक वृद्ध महिला थी जो सेम गांव के मुखिया की मां थी। यह महिला झाड़ियों में कटाई कर रही थी और दो सीढ़ीदार खेतों के बीच एक खड़ी ढलान पर थी। पचास गज लंबी इस ढलान पर वृद्ध महिला झाड़ियां काट रही थी और अपने घर से केवल एक गज की दूरी पर पहुंची थी, जब अचानक ऊपरी खेत से बाघ ने उस पर छलांग लगा दी। हमला इतना अचानक और अप्रत्याशित था कि महिला को केवल एक बार चीखने का समय मिला और बाघ ने उसे वहीं मार दिया। बाघ ने उसे उठाया, बारह फुट ऊंची ढलान पार की, ऊपरी खेत को पार किया और उसे घने जंगल में लेकर गायब हो गया। महिला का बेटा, जो लगभग बीस साल का युवक था, पास के धान के खेत में काम कर रहा था। उसने पूरे घटनाक्रम को अपनी आंखों से देखा, लेकिन बाघ के डर से सहायता करने की हिम्मत नहीं कर पाया। युवक ने तुरंत गांव के पटवारी को बुलाने के लिए लोगों को संदेश भेजा। दो दिन बाद पटवारी सत्तर लोगों के साथ वहां पर पहुंचा सेम गांव में। पटवारी और उसकी टीम ने बाघ के जाने की दिशा में खोज की, जहां उन्हें महिला के कपड़े और कुछ हड्डियों के छोटे छोटे टुकड़े मिले। यह हमला दोपहर के समय एक चमकदार धूप वाले दिन में हुआ था। बाघ ने महिला को उस झोंपड़ी से केवल साठ गज दूर ही आराम से बैठकर खाया था, जहां उसने उसे मारा था। इस दूसरी घटना की खबर मिलने के बाद अल्मोड़ा, नैनीताल और गढ़वाल जिलों के डिप्टी कमिश्नर एबॉटसन और मैंने मिलकर इस समस्या से निपटने की योजना बनाई। एबॉटसन, जो उस समय तिब्बत की सीमा पर स्थित अस्कोट में भूमि विवाद सुलझाने के लिए निकलने वाले थे, उन्होंने अपना यात्रा कार्यक्रम बदल दिया। बागेश्वर के रास्ते जाने के बजाय उन्होंने मेरे साथ सेम गांव जाना और वहां से अस्कोट जाने का फैसला लिया। हमने जो रास्ता चुना उसमें काफी चढ़ाई थी, इसलिए हमने नंधौर घाटी से होते हुए नंधौर और लध्या की जल विभाजक को पार करने और फिर लध्या नदी के साथ साथ सेम तक जाने का फैसला लिया। एबॉटसन परिवार 12 अक्टूबर को नैनीताल से रवाना हुआ और अगले दिन मैं उन्हें चौर गलियां में मिला। नंधौर घाटी में यात्रा करते हुए हमने रास्ते में ट्राउट मछलियां पकड़ने का भी आनंद लिया। हल्के ट्राउट रॉड्स का उपयोग करते हुए हमारे सबसे अच्छे दिन में हमने 120 मछलियां पकड़ी। पांचवें दिन हम दुर्गा पीपल पहुंचे। यहाँ हमने नदी को छोड़ दिया और एक कठिन चढ़ाई के बाद रात के लिए जल विभाजक पर कैंप किया। अगले दिन सुबह जल्दी शुरू करते हुए हमने अपना कैंप लध्या नदी के बाएं किनारे पर चालती से 12 मील दूर लगाया।
सौभाग्य से मॉनसून जल्दी खत्म हो गया था, जो हमारे लिए एक राहत की बात थी, क्योंकि घाटी में चट्टानें नदी के किनारे सीधी उतरती थी और हमें हर चौथाई मील पर नदी पार करनी पड़ती थी। इन क्रॉसिंग्स में से एक पर मेरा रसोइया, जो बूट पहनकर पांच फीट लंबा था, तेज धार में बह गया। उसे डूबने से बचाने का श्रेय उस व्यक्ति को जाता है जो हमारा लंच बास्केट लेकर चल रहा था। उसकी त्वरित प्रतिक्रिया ने रसोइये की जान बचा ली। चौरगलिया से निकलने के दसवें दिन हम सेम पहुंचे और एक खेत में अपना कैंप लगाया। यह कैंप उस झोंपड़ी से 200 गज की दूरी पर था जहां महिला को बाघ ने मारा था, और लध्या और शारदा नदियों के संगम से 100 गज की दूरी पर स्थित था। लध्या घाटी के रास्ते में हमारी मुलाकात पुलिस के गिल वाडेल से हुई, जिन्होंने सेम में कुछ दिनों तक कैंप किया था। वाडेल ने वन विभाग के मैकडोनल्ड द्वारा उपलब्ध कराए गए एक भैंसे को बाघ के लिए चारे के रूप में बांधा था। हालांकि बाघ ने वाडेल के वहां रहने के दौरान सेम में कई बार दौरा किया था, लेकिन उसने भैंसे को नहीं मारा। सेम पहुंचने के अगले दिन जब एबॉटसन पटवारियों, वन रक्षकों और आसपास के गांवों के मुखियों से मुलाकात कर रहे थे, मैं बाघ के पंजों के निशान खोजने के लिए निकला। हमारे कैंप और संगम के बीच और लध्या के दोनों किनारों पर रेत के लंबे हिस्से थे। इस रेत पर मुझे एक बागिन और एक युवा नर बाघ, शायद उन शावकों में से एक जिन्हें मैंने अप्रैल में देखा था, उनके निशान मिले। बागिन ने पिछले कुछ दिनों में कई बार लध्या को पार किया था। पिछली रात उसने हमारे टेंट के सामने की रेत पर चलकर रास्ता बनाया था। गांव वालों का मानना था कि यही बागिन आदमखोर थी, क्योंकि वह मुखिया की मां के मारे जाने के बाद बार बार सेम में आ रही थी। उनका शक सही लग रहा था। बागिन के पंजों के निशान से पता चला कि वह औसत आकार की थी और अपनी जवानी के चरम पर थी। उसने आदमखोर बनने का रास्ता क्यों अपनाया, यह तो बाद में पता लगाना था। एक कारण जो मेरे दिमाग में आ रहा था यह हो सकता था कि बागिन ने चूका के बाघ द्वारा मारे गए शिकारों को भी खाया था, जब वे दोनों पिछले यौन सीजन में एक साथ थे और मनुष्य का मांस खाकर उसे इसका स्वाद लग गया। अब क्योंकि उसका साथी नहीं था जो उसे यह शिकार उपलब्ध कराए, उसने खुद आदमखोर बनने का रास्ता अपना लिया। हालांकि यह केवल एक अनुमान था और बाद में यह सही साबित होगा या गलत साबित होगा यह पता नहीं था।
नैनीताल छोड़ने से पहले मैंने तहसीलदार से चार युवा नर भैंसें खरीदने और सेम भेजने के लिए कहा था। इनमें से एक भैंस रास्ते में मर गई, बाकी तीन चौबीस तारीख को सेम पहुंची और हमने उन्हें उसी शाम को बाहर बांध दिया। साथ में वह भैंस जिसे मैकडोनल्ड ने हमें दिया था वो भी थी। अगले दिन सुबह जब मैं इन जानवरों को देखने गया तो मुझे चूका के लोग बेहद घबराए हुए मिले। गांव के आसपास के खेत हाल ही में जोते गए थे और बागिन ने पिछली रात उन खेतों के पास तीन परिवारों के पास से गुजरते हुए उनके मवेशियों के पास आकर उन पर हमला किया था। सौभाग्य से हर बार मवेशियों ने बागिन को देख लिया और सोते हुए लोगों को उसकी उपस्थिति का संकेत दे दिया। जब बागिन खेती की जमीन छोड़कर कोट किंद्री की दिशा में ट्रैक पर बढ़ी तो उसने हमारे भैंसों के पास से गुजरते हुए उनमें से किसी को भी नहीं छुआ। पटवारी, वनरक्षक और गांव वाले हमें सेम पहुंचने पर बता चुके थे कि हमारे युवा भैंसों को बांधना बिल्कुल बेकार है, क्योंकि उन्हें यकीन था कि आदमखोर बाघ उन्हें नहीं मारेगा। उनका कहना था कि यह तरीका पहले कई लोगों ने आजमाया था, लेकिन वे सफल नहीं हो पाए। इसके अलावा अगर बागिन को भैंसे का शिकार करना होता तो जंगल में बहुत सी भैंसें उपलब्ध थी। फिर भी इस सलाह के बावजूद हमने भैंसों को बांधने का काम जारी रखा और अगले दो रातों तक बागिन ने हमारे भैंसों के पास से गुजरते हुए उन्हें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाया। सत्ताईस तारीख की सुबह जैसे ही हम नाश्ता खत्म कर रहे थे, तिवारी जो ठाक के मुखिया के भाई थे, कुछ लोगों के साथ हमारे कैंप में पहुंचे और बताया कि उनके गांव का एक आदमी गायब हो गया है। पिछले दिन दोपहर के समय गायब हुए इस व्यक्ति की पत्नी ने हमें बताया कि वह आदमी अपने मवेशियों को गांव की सीमा से बाहर ना जाने देने के लिए घर से निकला था और क्योंकि वह अब तक वापस नहीं आया, उन्हें डर था कि उसे आदमखोर बाघ ना मार डाले। हमारी तैयारी जल्दी ही पूरी हो गई और सुबह दस बजे इबॉटसन और मैं, तिवारी और उनके साथ लाए गए लोग ठाक के लिए रवाना हो गए। यह दूरी केवल दो मील की थी, लेकिन चढ़ाई काफी मुश्किल थी। हम ज्यादा समय ना खोने की कोशिश कर रहे थे, इसलिए हम गांव के बाहरी इलाके में पहुंचते हुए थके हुए और पसीने से भीगे हुए थे।
जब हम उस झाड़ीदार मैदान के पास पहुंचे, जिसे बाद में मैं ज़रूर संदर्भित करूंगा, तो हमें एक महिला की आवाज़ सुनाई दी जो शोक में रो रही थी। भारतीय महिला का मृतक के लिए शोक करना एक विशिष्ट आवाज़ होती है और जंगल से बाहर आते ही हमने उस शोक करने वाली महिला को देखा जो गायब आदमी की पत्नी थी और साथ में दस पंद्रह लोग थे जो हमारे लिए खेतों के किनारे खड़े हुए थे। इन लोगों ने हमें बताया कि उनके घरों से ऊपर से उन्हें एक सफ़ेद वस्तु दिखी जो गायब आदमी के कपड़े का हिस्सा लग रही थी और वह वस्तु एक झाड़ीदार खेत में थी जो जहां हम खड़े थे वहां से तीस गज की दूरी पर था। इबॉटसन, तिवारी और मैंने उस सफ़ेद वस्तु की जांच करने के लिए आगे बढ़ने का फैसला लिया, जबकि श्रीमती इबॉटसन यानी इबॉटसन की जो पत्नी थी वो महिला और बाकी लोगों को गांव में ले गई। वह खेत जो कुछ सालों से जोता नहीं गया था, झाड़ियों से भरा हुआ था, जो लगभग गुलदाउदी के फूलों जैसी दिखती थी। हमें तब तक सफ़ेद वस्तु का पता नहीं चला जब तक हम उस पर खड़े नहीं हो गए। तिवारी ने तुरंत उसे गायब आदमी की लंगोटी के रूप में पहचाना। इसके पास ही आदमी की टोपी भी पड़ी हुई थी। यहाँ एक संघर्ष हुआ था, लेकिन खून का कोई निशान नहीं था। हम यह मान सकते थे कि बागिन ने अपने पहले शिकार को पकड़ लिया था और संघर्ष के दौरान खून नहीं बहा होगा, क्योंकि जब तक बाघ ने अपनी पकड़ नहीं बदली थी तब तक खून नहीं बहता। हमसे तीस गज की दूरी पर ऊपर की पहाड़ी पर कुछ झाड़ियां थी। यह स्थान हमें पहले देखना होगा, क्योंकि बागिन को अपने पीछे छोड़कर आगे बढ़ना सुरक्षित नहीं था। झाड़ियों के नीचे नरम मिट्टी में हमने बागिन के पग चिन्हों को देखा और यह भी देखा कि उसने मनुष्य पर हमला करने से पहले वहां विश्राम किया था। हमारे प्रारंभिक बिंदु पर लौटने के बाद हमने आगे की योजना बनाई। हमारा मुख्य उद्देश्य बागिन का पीछा करना और उसे उसके शिकार पर गोली मारना ही तो था। इसके लिए मुझे पग चिन्ह का पालन करते हुए साथ साथ आगे देखना था, जबकि तिवारी जो बिना हथियार के थे, एक कदम पीछे मुझे और दोनों ओर नजर रखते हुए चलेंगे और इबॉटसन तिवारी के एक कदम पीछे हमें पीछे से हमले से बचाने के लिए तैनात रहेंगे। अगर इबॉटसन या मुझे बागिन का कोई भी हिस्सा दिखाई देता तो हमें गोली मारनी थी, ये हमने डिसाइड कर लिया था। इस क्षेत्र में पहले दिन मवेशी चर रहे थे, जिससे जमीन हिली डुली हुई थी, मतलब वहां पर जो भी मार्क्स थे वो मिट गए थे।
और क्योंकि खून का कोई निशान नहीं था और बाघिन के गुजरने का केवल यही एक संकेत था कि कुछ पत्ते पत्तियां पलटी हुई थी और घास दबी हुई थी, इसलिए हम आगे बढ़ने में थोड़ा धीमे थे। बाघिन ने मनुष्य को 200 गज तक उठाया और उसे मारकर वहीं छोड़ दिया था। फिर कई घंटे बाद उसे उठाकर ले गई, जब ठाक के लोगों ने इस दिशा में सांबर की कॉल सुनी थी। शायद बागिन ने आदमी को पहले क्यों नहीं उठाया, इसका एक कारण यह भी हो सकता है कि उसके मवेशियों ने उस पर हमले को देखा था और बागिन को वहां से भगा दिया। जहां आदमी गिरा हुआ था वहां एक बड़ा खून का गड्ढा बन गया था और क्योंकि गले में लगी चोट से खून बहना तब रुक गया था जब बागिन ने उसे फिर से उठाया, और इसके अलावा अब वह उसे पीठ के निचले हिस्से से पकड़े हुए थी, जबकि पहले उसने उसे गर्दन से पकड़ा था, इसलिए ट्रैकिंग करना और भी मुश्किल हो गया था। बागिन पहाड़ी की सतह के साथ चल रही थी और यहाँ की झाड़ियां इतनी घनी थी कि दृश्यता केवल कुछ गज तक थी, जिससे हमारी प्रगति धीमी हो रही थी। दो घंटे में हम आधा मील ही चल पाए थे और एक पहाड़ी पर पहुंचे जिसके पार वह घाटी थी जहां छह महीने पहले हमने चूका के आदमी को मारने वाली बाघिन का पीछा किया था। इस पहाड़ी पर एक बड़ी चट्टान थी जो ऊपर की ओर झुकी हुई थी और उस दिशा से दूर थी जिससे हम आए थे। बाघिन के पग चिन्ह चट्टान के दाहिने ओर गए थे और मुझे यकीन था कि वह चट्टान के नीचे या उसके पास ही कहीं आराम कर रही होगी। मैं और इबॉटसन हल्के रबड़ के सोल वाले जूतों में थे, तिवारी नंगे पांव था और हम बिना कोई आवाज किए चट्टान तक पहुंचे। मैंने अपने दोनों साथियों को रुकने और चारों ओर चौकस नजर रखने का इशारा किया। फिर मैंने चट्टान पर चढ़ने के लिए पैर रखा और धीरे धीरे आगे बढ़ा। चट्टान के पार एक छोटी सी समतल जमीन थी और जैसे जैसे वह जमीन दिखने लगी मुझे यकीन हो गया कि बागिन चट्टान के नीचे आराम कर रही है। मैं अब चट्टान के ऊपर देख सकता था। जब मैंने बाईं ओर एक हलचल देखी, एक सुनहरी घास जो नीचे दबी हुई थी अचानक सीधी हो गई और एक सेकंड बाद झाड़ियों में हलचल हुई और दूर पेड़ पर एक बंदर आवाज करने लगा।
बागिन ने अपना भोजन करने के बाद आराम करने के लिए बहुत सावधानी से जगह चुनी थी, लेकिन अफसोस वह सो नहीं रही थी। और जैसे ही उसने मेरे सर के ऊपरी भाग को देखा, जो मैं बिना हेड के चट्टान से बाहर निकाल रहा था, वह उठ खड़ी हुई और एक कदम साइड में बढ़कर झाड़ियों के नीचे चली गई। अगर वह कहीं और लेटी होती तो वह इतनी जल्दी नहीं जा सकती थी और मैं उसे गोली मार सकता था। हमारी पूरी सावधानी से की गई छिपकर जाने की योजना आखिरी क्षण में विफल हो गई थी और अब हम कुछ नहीं कर सकते थे सिवाय उसके शिकार को ढूंढने के और देखें कि क्या उस पर इतना शिकार बचा है कि हम उस पर ध्यान दे सकते हैं। उसका झाड़ियों में पीछा करना बेकार था और इससे बाद में उसे गोली मारने का मौका भी कम हो जाता। बागिन ने अपना शिकार उसी जगह पर खाया था जहां वह लेटी हुई थी, और क्योंकि यह जगह आसमान और गिद्धों की तेज नजरों से खुली हुई थी, उसने शिकार को एक सुरक्षित जगह पर ले जाकर छिपा दिया था। अब ट्रैकिंग करना आसान था क्योंकि खून का निशान था जिसे हम अनुसरण कर सकते थे। यह निशान एक बड़ी चट्टानों की चोटी से होकर गया और उन चट्टानों के पचास गज आगे हमें शिकार मिल गया। मैं उस चिथड़ों में पड़े हुए मांस के टुकड़े का वर्णन नहीं करूंगा जो कुछ घंटों पहले एक आदमी था, दो बच्चों का पिता और उस विलाप करने वाली महिला का रोटी कमाने वाला था जो अब विधवा के भाग्य का सामना कर रही थी। मैंने बत्तीस वर्षों में कई ऐसे दृश्य देखे थे। हर बार वह पिछले दृश्य से भी अधिक भयानक था। जिस झाड़ी में बागिन छिपी हुई थी वह लगभग चालीस गज के दायरे में थी। वहां पर बंदर की कॉल भी चल रही थी। तो हमने यही सोचा कि हम क्यों ना यहीं पर बैठ जाएं और थोड़ा स्मोक कर लें और यह भी देखें कि जंगल की जो ये आवाज़ें आ रही हैं, जो कॉलिंग्स चल रही हैं, ये हमें क्या बताने वाली हैं। Machan बनाने के लिए गांव लौटना ज़रूरी था, सामान लाने के लिए, और हमारे यहाँ ना होने पर बागिन निश्चित रूप से इस शिकार को यहाँ से उठाकर ले जाएगी। जब वह पूरे इंसान को उठाकर ले जा रही थी तब उसे ट्रैक करना इतना मुश्किल था। अब जब उसका बोझ हल्का था और वह डिस्टर्ब भी हो चुकी थी तो वह मीलों तक जा सकती थी और हम कभी भी उसका शिकार फिर से नहीं ढूंढ पाते। इसलिए यह ज़रूरी था कि हम में से एक व्यक्ति वहीं रुके जबकि बाकी दो गांव वापस जाएं रस्सी लाने के लिए। इबॉटसन, जो हमेशा खतरे की परवाह किए बिना काम करता था, वापस जाने का निर्णय लेता है।
और जबकि वह और तिवारी उस कठिन रास्ते से बचने के लिए पहाड़ी से नीचे जा रहे थे, मैंने शिकार के पास एक छोटे पेड़ पर चढ़ने का निर्णय लिया। जमीन से चार फीट ऊपर पेड़ दो हिस्सों में बटा हुआ था और एक हिस्से पर झुककर और दूसरे पर पैर टिकाकर मैं एक अस्थिर स्थिति में बैठने में सफल रहा, जो जमीन से काफी ऊंची थी, ताकि मैं बागिन को शिकार के पास आते हुए देख सकूं और अगर वह मुझ पर हमला करने का सोच रही थी तो मैं उसे उस तक पहुंचने से पहले देख सकूं। इबॉटसन को गए अभी पंद्रह या बीस मिनट ही हुए थे जब मैंने एक पत्थर के गिरने की आवाज सुनी। यह पत्थर बहुत हल्के तरीके से रखा गया था और जब बागिन ने उस पर अपना वजन डाला और वह झुका तो उसने अपना पैर हटा लिया और पत्थर वापस अपनी जगह पर आ गिरा। आवाज मेरे बाएं तरफ से सामने से लगभग बीस गज दूरी से आई। वही एकमात्र दिशा थी जहां मुझे बिना पेड़ से गिरने के गोली मारने का मौका मिल सकता था। कुछ मिनट और निकले और मेरी उम्मीदें पहले जितनी ऊंची थी अब उतनी ही नीचे आ गई। फिर जब मेरी नसों पर दबाव और भारी राइफल का बोझ असहनीय होने लगा तो मैंने झाड़ी के ऊपरी हिस्से में एक डंठल टूटने की आवाज सुनी। यहां यह दिखाता है कि बाघ जंगल में कैसे चलता है। जो आवाज उसने बनाई थी उससे मुझे उसकी सही स्थिति का पता चला। मैंने अपनी आंखें उसी जगह पर केंद्रित रखी। फिर भी वह आई, मुझे देखा, कुछ समय तक मुझे घूरती रही और फिर बिना एक भी पत्ते या घास के तने को हिलाए वहां से चली गई। जब नसों पर तनाव अचानक कम होता है तो सिकुड़े और दर्द से भरे मांसपेशियां आराम के लिए जोर से मांग करती हैं। और हालांकि इस मामले में इसका मतलब केवल राइफल को घुटनों पर रखने से था ताकि मेरे कंधे और हाथों से दबाव कम हो। यह छोटी सी हरकत मेरे पूरे शरीर में एक आरामदायक एहसास लेकर आई। बाघिन से कोई और आवाज़ नहीं आई और एक या दो घंटे बाद मैंने इबॉटसन की वापसी की आवाज़ सुनी। जिन लोगों के साथ मैंने शिकार किया है उनमें इबॉटसन सबसे बेहतरीन है, क्योंकि न केवल उसके पास शेर जैसा दिल है बल्कि वह सब कुछ सोचता है और इसके साथ ही वह सबसे निस्वार्थ आदमी है जो कभी भी शिकार के लिए बंदूक उठाता है।
वह रस्सी लाने गया था और वह वापस आया रजाई, तकिए और गर्म चाय से भरे हुए एक बर्तन के साथ, जितना कि मैं भी नहीं पी सकता था। साथ ही पर्याप्त खाना भी लेकर आया था। और जबकि मैं शिकार के पास हवा की दिशा में बैठकर खुद को तरोताज़ा कर रहा था, इबॉटसन ने बागिन का ध्यान भटकाने के लिए चालीस गज दूर एक आदमी को पेड़ पर चढ़ाया और शिकार के ऊपर एक Machan बनाने के लिए खुद पेड़ पर चढ़ गया। जब Machan तैयार हो गया, इबॉटसन ने शिकार को कुछ फीट हटाया। यह एक बहुत अप्रिय काम था और उसे एक छोटे पेड़ की टहनी से बांध दिया ताकि बागिन उसे ले जा ना सके, क्योंकि चांद आधा घट चुका था और रात के पहले दो घंटे इस घने जंगल में पूरी तरह अंधेरे के होने वाले थे। एक आखिरी स्मोक के बाद मैं Machan पर चढ़ गया और जब मैं आराम से बैठ गया, इबॉटसन ने उस व्यक्ति को जो ध्यान भटका रहा था उसे वापस बुला लिया और ठाक की दिशा में चलने लगे ताकि वह मिसेस इबॉटसन को लेकर वापस सेम कैंप लौट सकें। वापस जाते हुए उनकी आवाज़ अब सुनाई दे रही थी, लेकिन वे अभी पूरी तरह से नज़र से बाहर भी नहीं हुए थे जब मैंने पत्तों के बीच से एक भारी शरीर की सरसराहट सुनी और उसी पल वह बंदर जो अब तक चुप बैठा था, मुझे अब उस झाड़ी के दूसरी तरफ पेड़ पर बैठा हुआ दिखाई दे रहा था। उसने आवाज करना शुरू कर दिया। दोस्तों, यहां पर सिचुएशन बहुत इंटेंस होती जा रही है। jim corbet साहब जो Machan के ऊपर बैठे हैं, बंदर की कॉल चल रही है, मैन ईटिंग टाइगर आसपास कहीं घूम रहा है और इबॉटसन और वो व्यक्ति वापस रात के समय या कहें तो अभी शाम ढली ही है, वापस जा रहे हैं सेम गांव के लिए। लेकिन ये जितना आसान लग रहा है, क्या ये इतना आसान होने वाला है या यहाँ पर अभी अभी कुछ होने वाला है? ये सब कुछ हम जानेंगे इस भयानक कहानी के अगले एपिसोड में, जो कल इसी समय फिर से आपके सामने आएगी। इसे सुनना मत भूलिएगा, लेकिन तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। आपकी रात शुभ हो। गुड नाइट, शब्बा खैर एंड शुभ रात्रि।